हलो दोस्तों वेलकम बैक टू मैं यूटूब चैनल टेक्निकल मदार आप सब लोगों का आज की इस नहीं वीडियो में फिर से बहुत बत स्वागत है और दोस्तों मैं इस वीडियो को स्टाट करने से पहले सबसे पहले आपको बता देना चाता हूँ कि इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें अगर आपके घर बैटरी है इन बैटर है या फिर किसी भी कंपनी की कोई भी बैटरी है जिसमें आप बाटर की कमी होती रहती है आए दिन हमें डालना पड़ता है लेकिन हमें यह नहीं पता होता कि बाटर को कैसे डालना है और बैटरी में बाटर कौन सा डालना है तो इस जो है वो पूरी complete वीडियो है मेरे पास एक luminous की बैटरी है जिसमें थोड़ा सा बाटर कम है तो मैं इसमें आपको fill करके दिखाऊंगा तो इस वीडियो को end तक जहूर देखें मेरे पास आज है distill बाटर acid भी है जो के बैटरी से निकलता है उसके बाद 2-3 तरह का और बाटर है तो हमें कौन से बाटर का उपयोग करना चाहिए जिससे हमारी बैटरी का backup और बैटरी की life जो है बरकरार रहे है तो इस वीडियो को देखते रहे है सबसे पहले मैं दोस्तों बता दूँँ और आप एक अच्छी बैटरी लेना चाहते हो तो आप इस luminous की बैटरी को ले सकते हो यह जो है वो 247 model 160 amp की बैटरी है जिसके 3 साल तक यानि 3 साल तक बैटरी फिरी में replacement हो जाएगी और जह आपको market में 13800 रुपय की something मिल जाएगी अच्छी बैटरी है और अब मैं आपको इसमें दिखाऊंगा कि बैटरी में बाटर कैसे डालना है सबसे पहले मैं बैटरी के बाटरी की बात कर लेता हूँ यह मेरे पास है दो लीटर की पानी की बोतल और यह मातर 30 रुपय की market में आपको आराम से मिल जाएगी कभी भी आ दालना चौती बात नई बैटरी में एसिट कभी मत डालना यह तीन काम आप बैटरी के साथ कभी मत करना आपकी बैटरी का backup आपकी बैटरी की life हमेसा बरकरार रहेगी यह डिस्टिल बाटर होता है यह फिल्टर प्यूर फिल्टर बाटर होता है इसमें आईरन की कोई बाटर नहीं है अगर हां यह बोतल अगर 500 रुपए की होती तो इसके बारे में और सोच्टे की बारिस का पानी है इसका यह नहर का तो सोच्टे लेकिन बहुत सस्ता बाटर है साल में बहुत मुश्कल से 20 लीटर पानी नहीं पढ़ता होगा मेरे हिसाब से इंडिटर वाली अब मैं आपको बताँगा कब डालना है कैसे डालना है में खेल यूए वो इसका है दोस्तों यह होता है बैटरी में हर बैटरी के साथ मिलता है इंडिटर वाली बैटरी के साथ जब बैटरी में बाटर कम होता है तो यह जो है वो नीचे चला जाता है इस टाइप से नीचे लाइने बाटर कम होगा तो यह नहीं जाए तो हमें जादे पानिए बानि करना है यह छो जितना कम होता रहा है उतना डालना लोग क्या करते हैं कि पूरी बैटरी पूरी बीडियो बैटरी जो है यहां तक यहां तक बैटरी में एसेट कम हो गया यहां तक खतम हो ठीक है उसके बाद एक दम दस लीटर पांच लीटर बीस लीटर बाटर लाक है उसको पूरा यहां त भर देते हैं तो बैटरी ऐसा नहीं करना चाहिए अभी मैं आपको डाल के लाइब दिखाऊंगा तो आप लोग देखते रही है तो ये बात तो बिल्कुल किलियर हो गई कि बैटरी में जो है वो कौन सा बाटर डालना चाहिए सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं तीन चार बोतले हैं ये जो है वो टाइल्स बगरा साफ करने के लिए है ठीक है नमक बाला ऐसे ये भी हम साइड कर देते हैं और ये एक लिटर की डिस्टिल बाटर की कीमत है जो जिसके कीमत जो है वो बीस रुपे की है ठीक है और ये दो लिटर की है जिसकी कीमत तीस रुपे है और बेट्री की बोतल को खोल लेता हूँ siil pack आती है मैं इसको खोल के फिर दिखाता हूँ खोलो इसे ठीक है दोस्तो यह तेजाब नहीं होता है यह butter होता है उसको भी हम side कर देते हैं अब हमें किस परकार से डालना है जैसे कि मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ यह जो है थोड़ा सा बाटर इसमें कम है जादे कम बाटर ना होने दें जैसे कि यहाँ तक जैसे कम हो जाता है तो बैटरी की गरप्टी गिर जाएगी फिर आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ सकती है तो अब हम इसमें थोड़ा सा डाल के दिखाते हैं आप पीक की मदद से भी डाल सकते हो डालो इसमें हम इस पिरकार से में डालना है दोस्तो बस करो अगर हमें नई पता चल रहा है कि बैटरी में बाटर केतना पड़ा तो हम बार बार इसको कस के देख सकते हैं अब हम दूसरे में डालते हैं इसमें डालो ठीक है दोस्तो तो अब हम इसमें भी एक बार चेक कर लेते हैं कि बैटरी में बाटर पूरा हुआ या फिर नहीं हुआ इसमें भी बाटर जो है वो पूरा हो गया अब हम तीसरे में डा अब ही मैं आपको यह बताऊँगा कि जैसे बहुत यह बैटरी कुछ महीने चली हुई है और जादे साल पुरानी बैटरी जैसे 2-3-4 साल पुरानी बैटरी है तो इसमें किस चीच का युपीयोब करें acid का या फिर butter का भी मैं आपको बताऊंगा देखते रही है आप लोग तो अभी finally इसमें हो चुका है और टैंसल लेनी की जरूरत नहीं है अगर यहाँ पर कारवर मगरा आ गया है तो इसको गरम पानी से धो दें अच्छे से साफ कर दें और यहाँ पर ना बानी डालें ना एसे डालें बलके site में जो होती है उन से ही डालें तो इस तीच का भी आप लोग ध्यान रहें बाकी एक परसेंट भी वीडियो चिलें को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें दोस्तो यहाँ तक तो वीडियो ठीक है ठीक है जिनकी बैटरी एक साल या फिर देड़ साल हुई है लिये हुए लेकिन अगर दोस्तो आपकी बैटरी को जादे टाइम हो गया जैसे के तीन साल या फिर गारेंटी से बहार हो गई तो उसमें आपको एक काम करना है इस वीडियो को एंड तक देखना है और सबसे जरूरी जो काम है आप किसी भी बैटरी वाले दुकान पर जाकर जो पुरानी बैटरी से निकलता है उसको खरीद कर लाएं जो 20-30 रूपर लेटर मिलेगा उसका ही उपयोग करें अगर आपकी बैटरी को और बैकप बढ़ाना है या फिर बैटरी को और लंबे समय तक इच ना है तो इस चीच का आप ध्यान नहीं उसमें बाटर का कम यू प्यार देना जैसे आप लोगों ने इस चैनल प्यार दिया तो सब्सक्राइब करना उस चैनल को बिल्कुल भी मद बूलना दोस्तों और मेरे एक दूसरे भाई का चैनल है वो भी इस कैटागरी का है तो उस पर भी जा करें सब्सक्राइब करें मिलते हैं किसी और वीडियो